Hello students, class 11th unit third accountancy recording of business transaction में हम जर्नल एंट्री के प्रैक्टिकल क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे थे डीके गोयल के बुक से। क्वेश्चन नंबर वन टू एटीन तक हमने सॉल्व कर लिया है। आज हम क्वेश्चन नंबर नाइनटीन से सॉल्व करेंगे। तो वन टू एटीन तक हमने कर लिया है, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन से आज हम स्टार्ट करेंगे आपका। चलिए, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो है कहता है pass journal entries for the following transaction. तो जो ट्रांजैक्शन गिवन है उसका जर्नल एंट्री पास करने कहता है। यहाँ पर सबसे पहला जो है आपका ये कह रहा है कि purchased machinery for twenty thousand and paid two hundred for its carriage. तो यहाँ पर जो है एक नया मशीन बिजनेस ने परचेस किया है, कितने का, बीस हज़ार का, और उसका ढुलाई जो है वो दो सौ रुपये बिजनेस ने पे किया है। बिजनेस ने मशीनरी परचेज किया है। मशीनरी बिजनेस के लिए एसेट होता है और इसके कैरेज पर दो सौ रुपया खर्च किया है। तो बीस हज़ार का मशीनरी परचेज किया है और इसका कैरेज पर दो सौ रुपया खर्च किया गया है। ढुलाई यानी फैक्ट्री तक यानी बिजनेस तक मशीनरी को लाने का दो सौ रुपये भाड़ा पे किया है। तो यहाँ पर बताइए कि मशीनरी का ये जो बीस हज़ार का मशीन है कॉस्ट कितना है, बीस हज़ार रुपये। लेकिन रनिंग कंडीशन में आने से पहले तक जो भी इस पर इस मशीन पर खर्च किया जाएगा, बिजनेस जो भी इस मशीन पे खर्च करेगा वो उसके कॉस्ट में ऐड हो जाएगा। तो बताइए कि अब इसके कॉस्ट में ऐड हो गया है तो मशीन का दाम कितना हो गया है, बीस हज़ार दो सौ रुपये मशीन का ओरिजिनल कॉस्ट है। और जो बैलेंस शीट के एसेट साइड में मशीनरी रिकॉर्ड होगा वो आपका बीस हज़ार दो सौ रुपये पर रिकॉर्ड होगा और जो डेप्रिसिएशन लगेगा वो भी आपका बीस हज़ार दो सौ पर डेप्रिसिएशन कैलकुलेट किया जाएगा। तो सबसे पहला है आपका वही डेट के कॉलम में लिख लेना, वन टू करके डेट के कॉलम में, क्योंकि आपका कोई इसमें डेट या ईयर मेंशन नहीं है। मशीनरी परचेज किया गया है तो क्या लिखोगे, मशीनरी अकाउंट डेबिट। कहीं भी नहीं बोला है कि चेक के थ्रू पेमेंट किया गया है तो कैश के थ्रू पेमेंट किया गया है। यहाँ लिखोगे आप कैश अकाउंट क्रेडिट। तो मशीनरी अकाउंट डेबिट कितना कॉस्ट है मशीन का बिजनेस के लिए, तो मशीन को खरीदने के लिए बिजनेस को पड़ा बीस हज़ार दो सौ रुपये। तो मशीन कितने का आया कॉस्ट बीस हज़ार दो सौ रुपये। बिजनेस को कैश कितना पेमेंट करना पड़ा होगा, credit part goes out, cash account credit कर दिया यहाँ पर कितना, बीस हज़ार दो सौ रुपया। क्लियर है, इसमें दो सौ रुपया आपका कैरेज का भी है। नेक्स्ट ट्रांजेक्शन को देखते हैं। ये आपका ट्रांजेक्शन नंबर वन। अब transaction number two. Transaction number two कहता है received a cheque of four thousand eight hundred fifty from X in full settlement of his account of rupees five thousand. Cheque was immediately deposit into bank. तो यहाँ पर एक चेक रिसीव किया गया है जो एक्स ने दिया है, यानी एक्स को सामान जो है बिजनेस ने बेचा होगा। यहाँ पे बात समझते हैं उधार में, यहाँ पर बिजनेस ने एक्स को सामान बेचा होगा उधार में, तो अब एक्स जो है पेमेंट करेगा बिजनेस को, बिजनेस को यहाँ पर पेमेंट करेगा तो एक्स को पेमेंट करना है, क्रेडिट the giver ये देगा बिजनेस को, तो हम करेंगे क्रेडिट किसको, एक्स को। कितने से कितना देना था, फाइव थाउजेंड रुपीज़ देना था एक्स को, ठीक है, चेक के थ्रू पेमेंट कर रहा है, याद रखना। तो यहाँ पर फाइव थाउजेंड रुपीज़ जो है वो एक्स को देना था, तो एक्स के सामने क्रेडिट the giver हमने फाइव थाउजेंड रुपीज़ लिख दिया। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन को पढ़िएगा तरीके से, तब समझ में आएगा आपको। Received a cheque from four thousand eight hundred fifty from X, तो एक्स से रिसीव हुआ आपका four thousand eight hundred fifty, four thousand eight hundred fifty rupees का चेक जो है बिजनेस को रिसीव हुआ। लेकिन यहाँ पर साफ-साफ कहता है कि चेक, अ, यहाँ पर four thousand eight hundred fifty from X in full settlement, अब उसके आगे एक्स को पे नहीं करना है, of his account of five thousand, यानी इसका अकाउंट में जो है आपका मतलब ये जो है फाइव थाउजेंड जो है वो पे करना था बिजनेस को। एक्चुअली में पाँच हज़ार का सामान बेचा होगा तो पाँच हज़ार देना है, लेकिन यहाँ पर दे कितना रहा है फोर थाउजेंड एट हंड्रेड फिफ्टी, तो ये दे रहा है आपका चेक के थ्रू, यानी बिजनेस का बैंक बैलेंस बढ़ जाएगा। बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे, कितना दे रहा है, कितने का चेक रिसीव हुआ, यानी एक्चुअली पैसा बिजनेस को कितना रिसीव हुआ उतना ही से तो बैंक बैलेंस बढ़ेगा ना। तो एक्चुअली ने एक्स ने जो है four thousand eight hundred fifty rupees का ही चेक दिया, तो इतना पैसा बिजनेस के अंदर आया। बिजनेस के जो बैंक अकाउंट है उसका, उसके अंदर four thousand eight hundred fifty rupees X ने दिया। देना कितना था, पाँच हज़ार। इसका मतलब कि बिजनेस ने कम पैसा लिया, लेना था पाँच हज़ार, कितना कम लिया, डेढ़ सौ रुपये कम लिया। इसका मतलब बिजनेस ने एक्स को डेढ़ सौ रुपये का डिस्काउंट दे दिया, तो यहाँ पर हो जाएगा discount allowed account debit. Nominal account के रूल से debit all expenses and losses, discount allowed को डेबिट किया गया क्योंकि बिजनेस को डेढ़ सौ रुपये का नुकसान हो गया। डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट कितने का, वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का। क्लियर है बात। एक्स को देना था फाइव थाउजेंड रुपीज़, एक्स ने दिया four thousand eight hundred fifty rupees और बिजनेस ने एक्स को डिस्काउंट दे दिया वन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का। तो इस तरीके से देखिए according to dual aspect concept debit credit match करना चाहिए। डेबिट साइड भी फाइव थाउजेंड और क्रेडिट साइड भी फाइव थाउजेंड आपका मैच कर गया। ट्रांजैक्शन नंबर टू के बाद ट्रांजैक्शन नंबर थर्ड क्या कहता है, इसको हटाते हैं। ट्रांजैक्शन नंबर थर्ड क्या कहता है, कहता है आपका received by cheque a first and final payment of sixty paise in a rupee from Y who owed us ten thousand. ठीक है, यहां पर अब समझिए बात को, ये है वाई जो मतलब बिजनेस को देना था, और अस, अस का मतलब यहां पर बिजनेस को देना था कितना, टेन थाउजेंड रुपीज। यही कहता है आपका कि कितना देना था वाई को, यहां पर वाई को जो देना था वो टेन थाउजेंड रुपीज देना था वाई को। ठीक है, जिसमें से कहता है कि received by cheque a first and final payment of sixty paise in a rupee from Y who owed us दस हज़ार। दस हज़ार देना था जिसमें से हम उससे सिक्सटी पैसे ही रिसीव कर पाए ओनली। सिक्सटी पैसे का मतलब आप समझिएगा, एक रुपया में कितना पैसा होता है, सौ पैसा होता है, और सौ पैसा में से सिक्सटी पैसा जो है रिसीव कर लिए, यानी सिक्सटी परसेंट जो है वो रिसीव हो गया, मतलब फोर्टी परसेंट जो है वो रिसीव नहीं हुआ। तो इतना पैसा आ गया और ये पैसा जो फोर्टी परसेंट है यानी सौ पैसा में से चालीस पैसा का हो, ये रिसीव नहीं हुआ, यानी डूब गया। मतलब दस हज़ार का सिक्सटी परसेंट रिसीव हो गया और दस हज़ार का फोर्टी परसेंट रिसीव बिजनेस को नहीं हुआ। वाई को जो है सामान यहाँ पर बेचा गया होगा उधार में, जिसमें से first and final payment, first पहला बार ही मांगा और फाइनली ये बोला कि हमको मतलब सिक्सटी परसेंट ही उससे हम रिकवर कर पाएँ, बिजनेस जो है वाई से रिकवर कर पाया दस हज़ार का, बाकी रिकवर नहीं कर पाया। तो देखिए कितना पेमेंट वाई को देना है, वाई कितना देगा बिजनेस को, टेन थाउजेंड, जिसमें से कितना पैसा मिल गया तो सिक्सटी परसेंट मिल गया, या इसका मतलब छः हज़ार रुपया बिजनेस को मिल गया। दस हज़ार का फोर्टी पैसे नहीं मिला, दस हज़ार का फोर्टी परसेंट नहीं मिला, इसका मतलब फोर थाउजेंड रुपीज़ जो है बिजनेस को नहीं मिला। ये बात समझ में आया, ये पैसा बिजनेस को नहीं मिला।
क्या एंट्री बनाएंगे? तो इतना पैसा बिजनेस का डूब गया यानी बैड डेट हो गया। और क्या चेक के थ्रू पेमेंट किया है? तो यहाँ पर लिखता है, हम्म, हाँ चेक के थ्रू आया है, तो बिजनेस का बैंक बैलेंस बढ़ेगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पे लिखो दे, देने वाला क्रेडिट the giver, giver कौन है? वाई। तो यहाँ पर लिख दो पहले टू वाई, क्रेडिट कर दिए, कितने, कितना देना था? टेन थाउजेंड रुपीज़, ये पहले लिख दो। एक्चुअली में बिजनेस के पास कितना पैसा आया चेक के थ्रू, तो बिजनेस का बैंक बैलेंस बढ़ा होगा, बैंक अकाउंट को डेबिट करेंगे, कितना पैसा आ गया? Six thousand rupees. Dual aspect concept के हिसाब से डेबिट क्रेडिट मैच करना चाहिए, फोर थाउजेंड इधर और लिखना पड़ेगा। इतना पैसा जो है बिजनेस का डूब गया, तो कौन सा अकाउंट ओपन करेंगे? Bad debt account, bad debts account यहाँ पर हम डेबिट करेंगे। ये जो है बिजनेस को लॉस हो गया कितने का? फोर थाउजेंड का। नॉमिनल अकाउंट के रूल से debit all expenses and losses, तो बिजनेस को लॉस हो गया चार हज़ार रुपये का, ठीक। तो ये आपका जनरल एंट्री बना। अब एक छोटी सी बात हम आपको और बता देते हैं कि भूले भटके कभी वाई जो है, हालांकि यहाँ पर लिख दिया है कि फाइनली इतना ही रिसीव हुआ, इससे ज़्यादा रिसीव नहीं हुआ, फर्स्ट एंड फाइनल लिख दिया है, लेकिन फिर भी एक बार हम मान लेते हैं कि कभी जो ये लॉस हुआ है वाई का नियत जो है, या नियत ना कहें, उसके पास पैसे आ गया हो, उसको लगा कि कभी दे दिया जाए, तो अगर ये पैसा देने आएगा बिजनेस को चार हज़ार रुपये, तो क्या बिजनेस मना कर देगा? बिजनेस बोलेगा कि मेरा जो डूब गया है वो मेरे को मिल जाएगा चार हज़ार रुपया, तो अच्छी बात है। तो फिर बिजनेस क्या जनरल एंट्री पास करेगा? तो जनरल एंट्री पास करेगा आपका बिजनेस का, अगर कैश में देगा तो कैश अकाउंट डेबिट करेंगे, बैंक चेक के थ्रू देगा तो बैंक अकाउंट डेबिट करेंगे। मान लो कैश में दिया तो कैश अकाउंट डेबिट चार हज़ार से बिजनेस में चार हज़ार रुपये आया, और क्या हो गया, यहाँ पर वाई का नाम है तो यहाँ लिखेंगे बैड डेट रिकवर्ड अकाउंट, क्या लिखेंगे? Bad debts recovered account four thousand rupees. तो कभी भूले भटके अगर वाई जो है ये चार हज़ार रुपये का पेमेंट कर देगा फ्यूचर में किसी भी डेट को, तो उस डेट को हम cash account debit to bad debt recovered account, cash या bank account debit to bad debt recovered account चार हज़ार से ये एंट्री पास करेंगे। फिलहाल ऐसा कोई खुशनुमा माहौल नहीं है तो ये एंट्री पास नहीं होगा, चार हज़ार रुपये बिजनेस का डूब गया। फोर्थ नंबर एंट्री क्या कहता है, sold goods to Z for ten thousand at a trade discount of twenty percent. ठीक है, सामान जो है वो, अ, बीस परसेंट के ट्रेड डिस्काउंट पर जो है वो बेचा गया है, किसको? जेड को बेचा गया है। ठीक है, बेचा गया है। Next day a cheque was received from him after deducting five percent cash discount. Cheque was immediately deposit into bank. तो अब यहाँ पर क्या सिचुएशन बन रहा है कि जेड को सामान जो है वो बेचा गया है और जस्ट नेक्स्ट डे जो है वो कहता है यहाँ पर कि उससे जो है चेक के थ्रू पेमेंट मिला है और फाइव परसेंट जो है कैश डिस्काउंट भी दिया गया है। चलिए जर्नल एंट्री बनाते हैं, इसे हटा देते हैं। बिजनेस, बिजनेस ने क्या किया है, जेड को सामान बेचा है, सेल किया है। बिजनेस ने सामान बेचा है जेड को, कहीं भी लिखा है कैश में बेचा है, कहीं नहीं लिखा है कैश में बेचा, मतलब उधार में बेचा है। तो चार नंबर एंट्री में आप क्या करोगे, चार नंबर, ये कोई डेट नहीं है, तारीख है, न, तारीख नहीं है, ये सिर्फ नंबरिंग है आपका। तो चार जो है आपका उसको ट्रांजैक्शन नंबर फोर, इसमें क्या कहा गया है कि जेड को सामान जो है वो बेचा गया है दस हज़ार का ट्वेंटी परसेंट ट्रेड डिस्काउंट। तो जेड को बेचा गया है, डेबिट the receiver, Z को हम क्या करेंगे, डेबिट करेंगे। और टू बिजनेस ने क्या किया है, सेल किया है, तो सेल्स अकाउंट को हम यहाँ पे क्रेडिट कर देंगे। कितने का सामान बेचा गया है, दस हज़ार का, ट्वेंटी परसेंट ट्रेड डिस्काउंट है। टेन थाउजेंड का सामान बिजनेस ने जेड को बेचा, ट्वेंटी परसेंट ट्रेड डिस्काउंट है, जिसका हम अलग से कोई जर्नल एंट्री पास नहीं करते हैं। तो टेन थाउजेंड का आ, कितना परसेंट है, ट्वेंटी परसेंट है ना बच्चे, ट्वेंटी परसेंट है। ट्वेंटी परसेंट निकालोगे तो ये हो जाएगा आपका दो हज़ार रुपया। ये दो हज़ार रुपया जो है आपका वो ट्रेड डिस्काउंट है, जिसके लिए हम अलग से कोई जर्नल एंट्री पास नहीं करते हैं, सीधा लिस्ट प्राइस में, कैटलॉग प्राइस में या मार्क प्राइस से डिडक्ट कर देते हैं, घटा देते हैं। तो ये दो हज़ार को घटा दिए सीधा दस हज़ार में से, तो आठ हज़ार का सामान एक्चुअली में बेचा गया है, जेड बी ने, बिजनेस ने जेड को बेचा है। तो यहाँ पर लिखे जो चार नंबर एंट्री है इसमें जेड कितने का सामान रिसीव किया, आठ हज़ार का, और सेल कितने का किया गया, आठ हज़ार का।
चलिए, ये है आपका जर्नल एंट्री बेचने का। आप कहता है आगे कि next day a cheque was received from him after deducting five percent cash discount और चेक इमीडिएटली बैंक में डिपॉजिट कर दिया गया है। अब जेड जो है एक क्या कर रहा है, चेक दे रहा है, क्रेडिट the giver. अब पेमेंट करा, उधार में बेचा गया था, अब पेमेंट करने का बारी आया, तो जेड कितना पेमेंट करेगा, आठ हज़ार रुपये पेमेंट करेगा। क्रेडिट the giver, ये क्रेडिट the giver credit कर देंगे क्योंकि ये बिजनेस को दे रहा है, गिव कर रहा है, तो गिवर है। कितना देगा, जितने का सामान बेचा गया है आठ हज़ार रुपया लिख दिए यहाँ पर हमने एट थाउजेंड रुपीज़। चेक के थ्रू अगर पेमेंट कर रहा है तो बिजनेस का बैंक बैलेंस बढ़ेगा, हम करेंगे bank account debit. Cash discount business जो है इसको दे रहा है, बोल रहा है कि आठ हज़ार देना है, लेकिन बोल रहा है कि हम तुमको फाइव परसेंट छोड़ देंगे, तो बिजनेस के लिए नुकसान है, डिस्काउंट दे रहा है बिजनेस, लिखेंगे डिस्काउंट अलाउड अकाउंट डेबिट करेंगे, debit all expenses and losses, nominal account के रूल से डिस्काउंट अलाउड को डेबिट कर दिए। कितने का डिस्काउंट देगा, तो आफ्टर ट्रेड डिस्काउंट यहाँ पर डिस्काउंट मिलेगा, मिलेगा कितना, C D. Next day, next day क्या, ये तो नंबरिंग है, नेक्स्ट डे रहता तो हम यहाँ पाँच तारीख करते हैं, लेकिन पाँच तारीख यहाँ पे नहीं करेंगे क्योंकि ये नंबरिंग है, तो जस्ट मान लो कि ये पहला दिन, ये दूसरा दिन आपका, तो यहाँ पर नेक्स्ट डे जो है कैश डिस्काउंट दिया जाएगा पेमेंट करने पर, कितना है फाइव परसेंट, चार सौ रुपया, ठीक है, तो सात हज़ार छः सौ रुपये यहाँ पर क्या आएगा। तो डिस्काउंट कितना दे दिया गया है, जेड को कितना पैसा छोड़ दिया गया, बोला कि मत दो तुम, कितना फोर हंड्रेड, तो जेड ने एक्चुअली में दिया कितना, तो seven thousand six hundred rupees Z से रिसीव हुआ बिजनेस को। क्लियर है बात, ये जनरल एंट्री आपका। <clears throat> तो ये दो जनरल एंट्री आपका यहाँ पर पास होगा। दस हज़ार का सामान बेचा था बिजनेस ने जेड को, जिसमें से ट्रेड डिस्काउंट तो दे दिया, trade discount cash as well as credit transaction दोनों पर दिया जाता है। तो यहाँ पर जो उधार में बेचा गया इस पर ट्रेड डिस्काउंट मिल गया यहाँ पर कितने का, दो हज़ार का, तो लिस्ट प्राइस में से दो हज़ार माइनस कर दिए, आठ हज़ार रुपया आया। आठ हज़ार में से अब जो पेमेंट कर रहा है जेड, तो बिजनेस ने बोला कि तुम जो है तुमको हम पाँच परसेंट का एक्स्ट्रा कैश डिस्काउंट भी देंगे, तो आठ हज़ार पर जो है पाँच परसेंट यानी चार सौ रुपये कैश डिस्काउंट दिया गया। तो बिजनेस को जेड ने कितना पेमेंट दिया, सात हज़ार छः सौ रुपये पेमेंट यहाँ पे दिया। तो बैंक अकाउंट चूँकि चेक से दिया तो बिजनेस का बैंक अकाउंट सेवन थाउजेंड सिक्स hundred से बढ़ा। बिजनेस को जो नुकसान हुआ आपका वो नॉमिनल अकाउंट के से debit all expenses and losses, discount allowed को डेबिट कर दिए और क्रेडिट the giver actually में कितना देना था जेड को आठ हज़ार, जिसमें से दिया सात हज़ार छः सौ। तो ये आपका जनरल एंट्री यहाँ पर बनता है। अब इसके बाद आपका एक और लास्ट ट्रांजैक्शन बचा हुआ है, उसको हम सॉल्व करते हैं। इसको हटा देते हैं पहले।
Transaction number five, last transaction है आपका इस क्वेश्चन का। Good costing rupees twenty thousand sold to Manoj at a profit of twenty percent on cost less ten percent trade discount. तो यहाँ पर मनोज को जो है बिजनेस ने सामान बेचा है, ठीक है, तो बिजनेस ने मनोज को सामान बेचा है, बिजनेस ने मनोज को सामान बेचा है। अब कैसे कैसे बेचा है थोड़ा वो हम देख लेते हैं। यहाँ पर कहता है कि ट्वेंटी थाउजेंड का सामान बेचा गया है और प्रॉफिट कितना है, ट्वेंटी परसेंट, कॉस्ट और ट्रेड डिस्काउंट भी है, ठीक है। तो बिजनेस को सामान जो बेचा है वो कितने का है, ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ का, और इस पर जो प्रॉफिट है वो कितना है, ट्वेंटी थाउजेंड पर प्रॉफिट जो है वो उसको आप इस तरीके से निकालो, कितना प्रॉफिट है, ट्वेंटी परसेंट। ये कॉस्ट है और ये किस कॉस्ट पर कितना का प्रॉफिट है, ट्वेंटी परसेंट। तो बीस हज़ार का सामान और प्रॉफिट आपका है चार हज़ार रुपये का। तो टोटल सामान बेचा कितने में गया है आपका, ट्वेंटी फोर थाउजेंड का। इस ट्वेंटी फोर थाउजेंड पर डिस्काउंट है, ट्रेड डिस्काउंट है, तो चौबीस हज़ार में जो आपका ट्रेड डिस्काउंट है वो कितना परसेंट है, टेन परसेंट है। तो ये आपका आ जाएगा चौबीस सौ रुपया। तो चौबीस सौ रुपये जो है आपका ट्रेड डिस्काउंट है, तो सामान कितना में बेचा गया, इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये में प्रॉफिट को लेकर के। ये क्लियर है आपका। देखिए बोलता है कि बिजनेस ने मनोज को सामान बेचा है जिसमें से ट्वेंटी परसेंट जो है प्रॉफिट है कॉस्ट पे। तो कॉस्ट कितना है मनोज के लिए, बिजनेस के लिए बीस हज़ार रुपया कॉस्ट पे बेचा है और प्रॉफिट ले रहा है कितना, चार हज़ार रुपये। बोलता है तो चार हज़ार रुपया प्रॉफिट, तो टोटल सामान कितने का सेल किया गया एक्चुअली में। सेल में तो आप जानते हो कि जब भी कोई व्यापारी किसी को सेल करता है या बिजनेस किसी को सेल करता है या कोई और बिजनेस को सेल करे तो हमेशा उसमें प्रॉफिट जुड़ा ही रहता है। Cost plus profit is equal to selling price आपका होता है, तो हमेशा उसमें जो है सेलिंग प्राइस इंक्लूड होता है। तो यहाँ पर जो है आपका बीस हज़ार कॉस्ट बोलता है, तो बीस हज़ार में जो है बिजनेस थोड़ी बेच देगा, क्योंकि बीस हज़ार में बिजनेस को ही पड़ा है, लागत ही है बिजनेस का बीस हज़ार रुपया। तो मार्केट में ज़्यादा में बेचेगा तभी तो बिजनेस को प्रॉफिट होगा ना। अगर वो बीस का बीस में बेच देगा तो कोई प्रॉफिट नहीं, तो बिजनेस कर ही क्यों रहे हैं जब कोई प्रॉफिट ही नहीं कमाना है तो। तो यहाँ पर बीस हज़ार बिजनेस को लागत पड़ा था, कॉस्ट पड़ा था कि बिजनेस ने इतना में सामान का जो लागत है पड़ा।
मार्केट में इसको बेचा, मार्केट में किसी को भी बेच सकता है, मनोज को यहाँ पर बेचा कितना में, तो बीस परसेंट के प्रॉफिट में, यानी चार हज़ार रुपये। तो चार, चार, चौबीस सौ, चौबीस हज़ार रुपये में बेचा यहाँ पर। बोलता है कि ठीक है हम तुमको ट्रेड डिस्काउंट देते हैं यहाँ पर कितना, टेन परसेंट, चौबीस हज़ार रुपये। तो चौबीस हज़ार रुपये ट्रेड डिस्काउंट दिया। तो यहाँ पर बिजनेस को देखा जाए तो इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये में एक्चुअली में जो है पेमेंट मिला, मनोज ने दिया। ठीक है, अब इसको जनरल एंट्री सिंपली पास कर देना है क्योंकि इसमें तो कुछ करना ही नहीं है। यहाँ पर क्या जनरल एंट्री पास करेंगे, Manoj to sales, Manoj to sales account. इतना सारा कैलकुलेशन है, इतना कम जनरल एंट्री, कुछ कमी लग रहा है, कोई कमी नहीं है। <laughs> देखिए कैसे ट्रेड डिस्काउंट, ये तो प्रॉफिट हो गया जो कि सेलिंग प्राइस हो गया, ये तो इंक्लूड हो गया इसमें। तो इतना मत सेल किया गया जिसमें से ट्रेड डिस्काउंट के लिए अलग से कोई जनरल एंट्री पास नहीं करते हैं। तो मनोज को कितने में बेचा गया, इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये में। तो debit the receiver, Manoj debit कर दिए, बिजनेस से जो गुड्स चला गया कितने का, इक्कीस हज़ार छः सौ रुपये का। क्लियर है। तो ये लास्ट आपका जनरल एंट्री जो है वो बनेगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर जो 19 है वो आपका कंप्लीट हो गया है। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम आपको क्वेश्चन नंबर 20 जो है वो डिस्कस करेंगे। Thank you.